जय माता दी। Vastu Gyan Ganga यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। नवरात्रों के दिनों में भूल के भी ना करें ये दस काम, माता हो जाती हैं क्रोधित और देती हैं दंड। नवरात्रों के दिनों में माता के नौ स्वरूपों की आराधना की जाती है। माता दुर्गा अपने सभी भक्तों की मनोकामना पूरी करती हैं। माँ दुर्गा के नौ दिवसीय नवरात्रि व्रत संयम और अनुशासन की मांग करते हैं। देवी माँ को प्रसन्न करना है तो इन दस कामों से बच कर के रहना चाहिए। जो व्यक्ति नवरात्रों में इन दस कामों को छोड़ देते हैं, माता प्रसन्न होकर के उनकी झोलियां खुशियों से भर देती हैं। नवरात्रों के दिनों में कुछ ऐसे नियम होते हैं जिनको निभाना बहुत ही जरूरी है। नवरात्रों में माता के नौ स्वरूपों की आराधना की जाती है। माता प्रसन्न होकर के अपने सभी भक्तों की मनोकामना पूरी करती हैं। प्रतिदिन माता के सामने जोत जलाएं, माता के सामने हाथ जोड़ के प्रार्थना करें, माता को लौंग का जोड़ा चढ़ाएं, बतासे में दो लौंग लगा करके घी डाल करके माता के सामने अग्यारी जलाएं, माता के सामने धन प्राप्ति के लिए प्रार्थना करें, नव दुर्गा यंत्र ला करके माता के सामने रखें, माता के सामने कमलगट्टा पीली कौड़ी ला करके रखें और साथ ही पूरे नियम के साथ में नवरात्रि व्रत रखें। जो भी आपके मन में कामना है एक भोजपत्र के टुकड़े पर लिख करके माता के सामने समर्पित कर दें। फिर देखना माता दुर्गा कितनी जल्दी आपकी मनोकामना पूरी करेंगी। लेकिन नवरात्रों के दिनों में यह काम ना करें। और साथ ही नवरात्रों के लास्ट में अष्टमी और नवमी के दिन कन्या पूजन किया जाता है, तो कन्याओं का पूजन करें और उनसे आशीर्वाद जरूर लें। नंबर एक, व्रत रखने वाले को दाढ़ी मूछ और बाल नहीं कटवाने चाहिए। नवरात्रों के दिनों में अगर आपने व्रत रखा है तो आपको दाढ़ी मूछ और बाल नहीं कटवाने चाहिए। अगर व्रत रख आपने रखा है और बाल या दाढ़ी मूछ कटवाते हैं तो आपका व्रत उसी समय खंडित हो जाएगा और माता क्रोधित हो जाती हैं। नंबर दो, नौ दिनों तक नाखून नहीं काटने चाहिए। नवरात्रि के नौ दिनों में भूल से भी नाखून नहीं काटने चाहिए, नहीं तो माता क्रोधित हो जाती हैं। नंबर तीन, अगर अखंड जोत जला रहे हैं तो इन दिनों पर घर को खाली छोड़ करके नहीं जाना चाहिए। आपने अखंड जोत जला रखी है तो ध्यान रखें, घर को खाली छोड़ करके आपको नहीं जाना है। खेतरी बीजी है, अखंड जोत जलाई है तो किसी न किसी व्यक्ति को घर में अवश्य रहना चाहिए। नंबर चार, नवरात्रों में खान पीन का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए और इन दिनों लहसुन, प्याज, नॉन वेज इन चीज़ों से परहेज रखना चाहिए। नवरात्रि के दिनों में सात्विक भोजन करना चाहिए और तामसिक भोजनों से, तामसिक विचारों से।
इन सभी चीज़ों से दूर रहना चाहिए। जो व्यक्ति नवरात्रों में इन बातों का ध्यान रखते हैं, माता उनकी झोली खुशियों से भर देती हैं। नंबर पाँच, नौ दिन का व्रत रखने वाले को गंदे और बिना धुले कपड़े नहीं पहनने चाहिए। नौ दिन हम माता की पूजा करते हैं और माता से प्रार्थना करते हैं, तो दोस्तों भूल करके भी बिना धुले कपड़े, गंदे कपड़े आपको नहीं पहनने हैं, नहीं तो माता हो जाती हैं क्रोधित। आप धुले हुए कपड़े पहने और जब आप पूजा के लिए बैठे तो थोड़ा सा जल अपने ऊपर जरूर छिड़कें। ग्यारह बार गायत्री मंत्र का और गणेश जी के मंत्र का जाप करें, फिर माता के मंत्रों का जाप करें। नंबर छः, व्रत रखने वाले को बेल्ट, चप्पल, जूते, बैग जैसी चमड़े की चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। नवरात्रि के दिनों में विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। पवित्र दिन होते हैं और नवरात्रों के दिनों में आपको भूल करके भी चमड़े की चीज़ जैसे बेल्ट, चप्पल, जूते, बैग ऐसी चमड़े की चीज़ों का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए। इससे व्रत खंडित हो जाता है। नंबर सात, नवरात्रि के दिनों में नौ दिनों तक नींबू नहीं काटना चाहिए। नवरात्रि के इन दिनों में जो व्यक्ति नींबू काटता है उससे भी माता रुष्ट हो जाती हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि माता काली को नींबू अर्पित किए जाते हैं, इसलिए विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। नंबर आठ, व्रत में नौ दिनों तक खाने में अनाज और नमक का सेवन नहीं करना चाहिए। सादा नमक बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए। अगर आपने व्रत रखा है तो इसमें सेंधा नमक का प्रयोग करें। नवरात्रों के दिनों में इन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। नंबर नौ, विष्णु पुराण के अनुसार नवरात्रि व्रत के समय दिन में सोना निषेध माना जाता है। जिन्होंने व्रत रखा है उनको विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए कि नवरात्रों के दिनों में दिन में सोना नहीं चाहिए। अगर आप दिन में सोते हैं तब भी शरीर में आलस आता है और तामसिक विचार आते हैं, इसलिए भूल से भी आपको नवरात्रों के दिनों में सोना नहीं चाहिए। नंबर दस, कई लोग तम्बाकू, सिगरेट, बीड़ी, गुटखा आदि का व्यसन पाल के रखते हैं, तो इन चीज़ों को बिल्कुल त्याग देना चाहिए। नवरात्रों के दिनों में बीड़ी, सिगरेट, तम्बाकू, गुटखा इन चीज़ों का बिल्कुल भी सेवन नहीं करना चाहिए। जो व्यक्ति इन चीज़ों का सेवन करते हैं उनसे भी व्रत खंडित हो जाता है। इन चीज़ों का विशेष रूप से अगर आप ध्यान रखेंगे तो माता दुर्गा प्रसन्न होकर के आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। नवरात्रों के दिनों में आप उपाय करें, माता दुर्गा की आराधना करें, माता अपने सभी भक्तों की मनोकामना पूरी करती हैं। नवरात्रों के दिनों में जो भी उपाय किए जाएं उनका बड़ा लाभ मिलता है।
प्रतिदिन माता दुर्गा के सामने जोत जलाएं। माता के सामने आप श्री यंत्र ला करके रखें, नवदुर्गा यंत्र ला करके रखें और एक पोटली बना लें लाल कपड़े में, पीली कौड़ी, कमल गट्टा, गोमती चक्र, इन सभी को बांध दें और इसे माता के सामने रखें। नौ नियमित रूप से नौ दिन तक माता की आराधना करें और माता से धन प्राप्ति के लिए प्रार्थना करें। माता से प्रार्थना करने से माता प्रसन्न हो जाती हैं और मनवांछित फल प्रदान करती हैं। दोस्तों, नवरात्रों के दिनों में अगर आप पूरे संयम के साथ में नवरात्रि व्रत रखते हैं तो आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी और जो भी जीवन में अड़चने, परेशानी, रुकावटें आ रही हैं, सारी अड़चन और रुकावटें दूर हो जाती हैं। तो नवरात्रों के दिनों में इन बातों का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना चाहिए। नवरात्रों के दिनों में घर में आए हुए किसी की अतिथि का अपमान नहीं करना चाहिए। नवरात्रों के दिनों में नियमित रूप से गौ माता का पूजन भी करना चाहिए। नवरात्रि के दिनों में माता दुर्गा के सामने पान जरूर चढ़ाना चाहिए। नवरात्रि के दिनों में अगर नियम पूर्वक आप यह उपाय करते हैं तो माता दुर्गा प्रसन्न होकर के आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगी। माता को लौंग का हार बना करके भी नवरात्रि के दिनों में जरूर पहनाना चाहिए। माता के सामने प्रतिदिन ग्यारह पुष्प समर्पित करने चाहिए। माता दुर्गा के सामने श्रृंगार समर्पित करें और महिलाएं उस श्रृंगार का प्रयोग भी करें। माता अटल सौभाग्य प्राप्ति का वरदान देती हैं। जय माता दी।